नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। और अपना अगला वीडियो जो है उसको लेकर मैं आ चुका हूं। इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, तो 11 से लेके 17 नवंबर 2022 तक के जितने इंपॉर्टेंट current affairs है जो हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है, इनको क्या कर लेंगे अपन प्रॉपरली एनालाइज कर लेंगे। तो बिना टाइम को वेस्ट करे क्या करते हैं, आ जाते हैं खाली स्लाइड पर। और खाली स्लाइड है मतलब क्या है, यहां पर एक साहित्यकार है, तो ध्यान रखिएगा आज के साहित्यकार का कोड तो बंसीधर। अब समझ जाओ बंसीधर किन्हें कहा गया है, तो बंसीधर तो कौन है, भगवान श्री कृष्ण है। और बंसीधर जो है ना, उनकी जो कहानी है या कहानी है मान लो, ये पूरे पूरे विश्व में क्या है, बहुत फेमस है। तो कोड क्या याद रखिएगा, कोड याद रखिएगा बंसीधर के कहानी या कहानी पूरे विश्व में क्या है, बहुत फेमस है। तो बंसीधर जो है ना, इससे हैं हमारे साहित्यकार जिनका नाम है क्या, बंसीधर पांडे जी। क्लियर है ये एक, हाँ ये गायब, ठीक। तो बंसीधर पांडे जी ये है साहित्यकार। इनको छत्तीसगढ़ का फर्स्ट उपन्यासकार भी कहा जाता है। तो छत्तीसगढ़ के प्रथम उपन्यासकार कहलाते हैं कौन, बंसीधर पांडे जी। कहनी से इनकी रचना क्या है, हीरो के कहिनी। और विश्व से इनकी रचना क्या है, विश्व का फल। तो मैंने कोड क्या बताया, मैंने बताया बंसीधर जो है उनकी कहानी पूरे विश्व में फेमस है। बंसीधर से जो उपन्यास सॉरी साहित्यकार हैं, क्या नाम है इनका, बंसीधर पांडे, इनको छत्तीसगढ़ का प्रथम उपन्यासकार कहा जाता है। नेक्स्ट कहिनी, कहिनी से इनकी रचना है क्या, हीरू के कहिनी। और दूसरी रचना है विश्व से क्या, विश्व का फल। क्लियर है? तो यहां पर हमने साहित्यकार वाला जो सेक्शन है उसको देख लिया है। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, वैसे तो मुझे लगता है कि आप निखत मैडम का वीडियो देख ही चुके होंगे। सबको पता है यार कि नोटिफिकेशन को लेके बहुत ज्यादा अनिश्चितता जो है वो बनी हुई है। लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि इस समय रणनीति कैसी हो।
तो अगर आप हमारे एक्सपर्ट से जानना चाहते हैं कि इस समय को कैसे प्रॉपर्ली यूटिलाइज करके सही तरीके से एग्जामिनेशन की तैयारी करनी है ताकि इसी अटेम्प्ट में आपका सिलेक्शन हो सके, तो आप हमसे जुड़िए लाइव। तो ध्यान आपको रखना है डेट 21 नवंबर 2022, समय है शाम को 4 बजे। तो Competition Community का जो यूट्यूब चैनल है उस यूट्यूब चैनल पर हम आने वाले हैं लाइव। तो हमारे सबसे प्यारे जो हैं प्रधान सर, प्रधान सर रहेंगे इसमें, इसके अलावा आकाश सर रहेंगे, निखत मैडम रहेंगी, और संग में कौन रहने वाला है, तो मैं। क्लियर है? तो ध्यान रखना, अगर आपके मन में संशय है तैयारी को लेके, अनिश्चितता को लेके, मन में परेशानी है, डाउट है, दिक्कत है, हमसे जुड़िए, हम हैं, हम करेंगे मदद। तो 21 नवंबर, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर दिन है क्या, सोमवार शाम को 4 बजे, एकदम फ्री प्रोग्राम रखना है, कुछ नहीं करना है, मस्त मोबाइल के आगू में ओड़ा देख बैठ जाना है, ठीक है। और कौन-कौन मिलेगा आपको लाइव सेशन में? तो लाइव सेशन में मिलने वाले हैं अपने Pradhan sir, Akash sir, Nikhat madam और मैं। हो सकता है कि आवाज थोड़ा सा यहाँ पे खराब हो गया, मेरे हाथ से माइक गिर गया था। चलिए अब क्या करेंगे, तो लास्ट वीडियो में जो क्वेश्चंस देखे थे उनके आंसर्स को देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ में पहली बार पक्षी सर्वेक्षण जो है आयोजन किस राष्ट्रीय उद्यान में होने वाला है? तो कांगेर वैली। अब इसी में मैं जब राज्यों को बता रहा था तो झारखंड गलती से बता दिया था, असल में वो उड़ीसा था। हाथ जोड़ता हूं, माफ कर देना, ठीक है, हो जाता है यार, आदमी हूं, इंसान हूं, गलती नहीं हो जाएगा, कैसा करते हो यार, लड़का जैसे। उसके बाद हाल ही में छत्तीसगढ़ शासन जो है उसके समाज कल्याण विभाग के द्वारा हेल्पलाइन एवं टोल फ्री नंबर का संचालन किस वर्ग के लिए शुरू किया गया है? तो बुजुर्गों के लिए भी था, दिव्यांग लोगों के लिए भी था और थर्ड जेंडर के लिए भी था। इसीलिए सही आंसर क्या होने वाला है? होने वाला है उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द अबव। अगला क्वेश्चन क्या था? छत्तीसगढ़ सरकार ने गौमूत्र की खरीदी कब से शुरू की है? हरेली दिन 28 जुलाई 2022। और इसके बाद हम चलते हैं चौथे क्वेश्चन पर। सुश्री किरण अग्रवाल जी किस खेल से संबंधित है? तो मैंने लास्ट वीडियो में ही बता दिया था इनका संबंध किससे था, चेस से। क्लियर है? चलिए अब आ जाते हैं इस बार के न्यूज पर, देखते हैं। तो सबसे पहले कबीरधाम जो डिस्ट्रिक्ट है वो देश का पहला ऐसा डिस्ट्रिक्ट बना है, जिला बना है जहां की मोतियाबिंद मतलब कैटरैक्ट जो है उसकी वजह से दृष्टिहीन या जो ब्लाइंड हो गए हैं, ऐसे चिन्हांकित या हाईलाइटेड जो लोग हैं उनका क्या किया गया है, सभी लोगों का सफलतापूर्वक ऑपरेशन किया गया है। एक्चुअली स्टोरी ये है कि पिछले साल सितंबर 2021 में इस कबीरधाम जिले में कैटरैक्ट के कारण दोनों आंखों से रोशनी खो बैठे या ब्लाइंड हो गए लगभग 1128 लोगों को हाईलाइट किया गया था, चिन्हांकित किया गया था, और एक आंख से ब्लाइंड लगभग 2124 लोगों को क्या किया गया था, चिन्हांकित किया गया, हाईलाइट किया गया। ठीक है भाई, अब चिन्हांकित तो कर लिए, अब क्या करने वाले हैं, तो ध्यान रखना अब इनका होगा ऑपरेशन। ठीक, तो इनका ऑपरेशन सफलतापूर्वक कंप्लीट कर लिया गया कब, तो अगस्त 2022। तो अगस्त 2022 को सफलतापूर्वक इन सभी का ऑपरेशन कर दिया गया। तो कबीरधाम डिस्ट्रिक्ट जो है, कबीरधाम डिस्ट्रिक्ट में सितंबर 2021 में मोतियाबिंद कैटरैक्ट के कारण दोनों आंखों से ब्लाइंड 1128 लोगों को हाईलाइट किया गया, एक आंख से ब्लाइंड 2124 लोगों को हाईलाइट किया गया, और अगस्त 2022 तक इन सब का क्या कर दिया गया, ऑपरेशन कर दिया गया। इसीलिए कबीरधाम जो डिस्ट्रिक्ट है हमारे कंट्री इंडिया में ऐसा पहला डिस्ट्रिक्ट बना जहां पर जितने भी लोग हाईलाइटेड थे कैटरैक्ट ब्लाइंडनेस या मोतियाबिंद की दृष्टिहीनता से, उन सब का क्या कर दिया गया है, ऑपरेशन कर दिया गया है। अब अगर पूरे राज्य या छत्तीसगढ़ की बात करूं तो ये जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, वित्तीय वर्ष चल रहा है 2022-23, इसमें अभी तक मोतियाबिंद के कारण से दृष्टिहीन हो चुके, ब्लाइंड हो चुके 59,379 लोगों की सर्जरी की जा चुकी है। अप्रोक्सीमेटली याद रखोगे तो लगभग 59,400 याद रख सकते हैं, इतने लोगों की सर्जरी की जा चुकी है जो लोग कैटरैक्ट के कारण ब्लाइंड हो गए थे, मोतियाबिंद के कारण दृष्टिहीन हो गए थे। अब ये सब किस अभियान के अंतर्गत हो रहा है, तो अभियान का नाम है राष्ट्रीय नेत्र ज्योति अभियान। तो ध्यान आपको रखना है, राष्ट्रीय नेत्र ज्योति अभियान के अंतर्गत ही ये सभी जो ऑपरेशंस हैं, ये ऑपरेशंस किए जा रहे हैं, सर्जरीज की जा रही हैं। अब इसी अभियान के तहत छत्तीसगढ़ के तीन जिले, नाम है क्या, पहला हमारा Raipur, जिसके उत्तर में है बलौदा बाजार, और Durg के दक्षिण वाला बालोद। तो याद रखना Raipur, बलौदा बाजार, बालोद को इस साल के नवंबर तक, मतलब इसी महीने तक, नवंबर में वीडियो बना रहा हूं मैं, और रायगढ़ दंतेवाड़ा, सूरजपुर, इसको अगला महीना मतलब दिसंबर तक मोतियाबिंद मुक्त जिला बनाने का क्या किया गया है, लक्ष्य रखा गया है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो राष्ट्रीय नेत्र ज्योति अभियान के अंतर्गत Raipur, बलौदाबाजार, बालोद को नवंबर तक, रायगढ़, दंतेवाड़ा, सूरजपुर को दिसंबर तक क्या करना है, मोतियाबिंद मुक्त जिला बनाना है। ठीक है, नेक्स्ट और ध्यान रखना, राज्य सरकार या जो स्टेट गवर्नमेंट है छत्तीसगढ़, उसने क्या प्लान किया है कि वर्ष 2022-2025 तक क्या करना है, छत्तीसगढ़ को मोतियाबिंद दृष्टिहीनता मुक्त राज्य बनाने का लक्ष्य रखा है। समझ में आया? कैटरैक्ट ब्लाइंडनेस फ्री स्टेट बनाना है। तो कैटरैक्ट तो नहीं प्रिवेंट कर सकते यार, मोतियाबिंद तो हो जाएगा उम्र के साथ, लेकिन उसके कारण किसी को दृष्टिहीनता ना हो, ब्लाइंडनेस ना हो। तो मोतियाबिंद दृष्टिहीनता मुक्त, कैटरैक्ट ब्लाइंडनेस फ्री स्टेट बनाने का बीड़ा उठाया है या टारगेट किया है या लक्ष्य निर्धारित किया है, कौन से वर्ष तक, 2025 तक। क्लियर है? अब इससे अपन क्वेश्चन देखते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात कर लूं एमसीक्यू की, तो ध्यान आपको रखना है, एमसीक्यू के रूप में सबसे पहले पूछा जा सकता है <clears throat> देश का ऐसा पहला कौन सा जिला है जहां पर मोतियाबिंद की वजह से दृष्टिहीन चिन्हांकित सभी लोगों का ऑपरेशन कर दिया गया। तो ध्यान रखना कौन सा जिला है, कबीरधाम। कौन सा जिला है भैया? कबीरधाम। पहला क्वेश्चन बन जाएगा। क्लियर है ये? ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है कि कैटरैक्ट ब्लाइंडनेस फ्री छत्तीसगढ़ को डिक्लेयर करने का किस वर्ष तक का लक्ष्य है, तो 2025 तक का लक्ष्य है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। तो ये दो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब एकदम और डिटेल में पूछने लगा तो फिर आपको पूछेगा बलौदाबाजार, Raipur, बालोद को नवंबर मास तक, रायगढ़, दंतेवाड़ा, सूरजपुर को दिसंबर तक क्या करना है, मोतियाबिंद मुक्त जिला बनाने का लक्ष्य है। प्रैक्टिकली मोतियाबिंद मुक्त नहीं, मोतियाबिंद दृष्टिहीनता मुक्त बनाया जा सकता है। मोतियाबिंद मुक्त कैसे बनाओगे? ठीक है, तो थोड़ा सा टाइपोग्राफिकल मिस्टेक हो गया है जी। मोतियाबिंद मुक्त कैसे बना सकते हो? आदमी लोग को तो मोतियाबिंद होबे करेगा ना, आंखें थोड़ी निकाल लोगे सब करते। एक काम करना, ना रही बांस ना बजी बांसुरी, एक काम कर आंखें निकाल ले, मोतियाबिंद होबे नहीं करी की के, ऐसा नहीं किया जा सकता। ठीक है, चलिए, तो एमसीक्यूज में इतना याद रखना। इसके अलावा ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, हेल्थ से संबंधित अगर कोई ऐसे आता है ना तो इस टॉपिक को आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ऐसे में फैक्ट के रूप में डाल सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है छत्तीसगढ़ का जो स्टेट गवर्नमेंट है, राज्य सरकार है, और Indian council for cultural relations जो है।
इसके मध्य एक समझौता हुआ है। समझ में आया? ठीक है भाई, अग्रीमेंट हुआ है। <clears throat> तो कहाँ हुआ है? न्यू दिल्ली, नई दिल्ली में। अब ये समझौता किसके किसके मध्य है? तो छत्तीसगढ़ का स्टेट गवर्नमेंट है और भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद, Indian Council for Cultural Relations, इसके बीच में क्या हुआ है? ये समझौता, ये अग्रीमेंट हुआ है। अब ये जो समझौता है, अग्रीमेंट है, इसका उद्देश्य क्या है? तो उद्देश्य ध्यान रखना, हमारे प्रदेश में, हमारे स्टेट में संस्कृति मतलब कल्चर और पर्यटन मतलब टूरिज्म, इससे रिलेटेड जितनी सुविधाएं हैं, फैसिलिटीज हैं, इसका क्या करना? विकास करना, विस्तार करना, मतलब डेवलपमेंट करना और क्या करना, इसका एक्सटेंशन करना, सुविधाओं को और बढ़ाना। क्लियर है? इसके अलावा अधोसंरचना का निर्माण करना, मतलब इससे रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना, और साथ ही साथ क्या करना है, तो अदर जो नेशंस है, अन्य जो देश हैं, उनके साथ द्विपक्षीय मतलब बाइलैटरल सांस्कृतिक संबंध, कल्चरल रिलेशंस को क्या करना, विकसित करना या डेवलप करना। तो बेसिकली क्या उद्देश्य है, क्या ऑब्जेक्टिव है? तो हमारा जो स्टेट है उसमें संस्कृति, कल्चर और पर्यटन टूरिज्म से रिलेटेड जितनी भी फैसिलिटीज हैं, सुविधाएं हैं, उसका विकास करो, विस्तार करो, ठीक बात है, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करो और अदर कंट्रीज के साथ क्या करो, तो <coughs> बायलैटरल कल्चरल रिलेशंस जो है उसको भी क्या करना है, विकसित करना है, डेवलप करना है। अब इससे लाभ क्या होगा, तो ध्यान आपको ये रखना है कि अलग-अलग देश के जो कलाकार हैं उनकी प्रस्तुति या प्रेजेंटेशन जो है वो छत्तीसगढ़ राज्य में अगर कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम और पर्यटन से जुड़ा कार्यक्रम आयोजित हो रहा है उसमें हो सकेगी। समझ में आया? तो इस समझौते के माध्यम से होगा क्या, जो अदर नेशंस हैं, दूसरे देश हैं, उन देश के जो प्रतिभागी कलाकार हैं, गलती से स्टेट बोल दिया हूं यहां पर, तो ध्यान रखना भैया, अदर स्टेट नहीं जी, अदर नेशंस। समझ में आया ना? तो इतना थोड़ा सा माफ कर दो। तो विभिन्न देश या अदर कंट्रीज हैं, अदर नेशंस हैं, उनके प्रतिभागी कलाकार जो हैं, मतलब उनके जो आर्टिस्ट हैं कह लो, जो लोग परफॉर्मेंस देते हैं, वो लोग क्या करेंगे, छत्तीसगढ़ में कल्चर या टूरिज्म से रिलेटेड अगर कोई प्रोग्राम हो रहा है उसमें आके प्रेजेंटेशन दे सकेंगे इस अग्रीमेंट के बाद। वैसे भी मैं आपको बता दूं, ये होता ही है, आपको पता ही है कि जब हम लोग के यहाँ पर जो जनजाति महोत्सव होता है, ठीक है, उस समय बहुत सारे अलग-अलग देश से लोग और कलाकार आते हैं, परफॉर्म करते हैं। उस समय आईसीसीआर जो है ना, ये बहुत बड़ी भूमिका निभाता है उनको लाने में, इसके अलावा क्या करने में, तो जब वो वापस जाएं तो प्रॉपरली उस समय के बीच में उनको जो फैसिलिटी मिलना चाहिए सब फैसिलिटी उनको मिले, तो इज्जत पूर्वक यहाँ पर रह सकें।
ठीक है, तो पहले से भी करता था, अब और अच्छे तरीके से होगा। पहले साल में एक बार होता था, अब अग्रीमेंट हो गया है बारंबार होगा, डेली होगा। ठीक बात है नहीं? आगे छत्तीसगढ़ राज्य के जो कला समूह हैं, समझ में आया, आर्टिस्ट लोग का जो ग्रुप है उसकी क्या लगाई जा सकेगी? प्रदर्शनी, एग्जीबिशन, शिविर लगेंगे। इसके अलावा संगोष्ठी लगेगी, वर्कशॉप, समझ में आया? ठीक। इसके अलावा सम्मेलन हो सकेंगे। इसके अलावा क्या है, जितने प्रदर्शनकारी कारी कला है, मतलब जिसको परफॉर्मिंग आर्ट्स बोलते हैं, प्रदर्शनकारी कला, परफॉर्मिंग आर्ट्स, उन सब का वर्कशॉप, कार्यशाला, ये सब कहाँ आयोजित हो सकेगा? अब विदेशों में भी, फॉरेन में भी क्या हो सकेगा, आयोजित हो सकेगा। तो ये बेनिफिट्स है इस अग्रीमेंट के। क्लियर है ये? ठीक है भाई। अब क्या करते हैं, तो अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस देखते हैं। तो एमसीक्यू के फॉर्म में अगर क्वेश्चन देखा जाए तो सबसे पहले तो आपको ये पूछ सकता है कि हमारी संस्कृति और पर्यटन जो है इसको बढ़ावा देने के लिए छत्तीसगढ़ और किसके मध्य समझौता हुआ है, तो याद रखना आईसीसीआर। एक क्वेश्चन कहाँ हुआ है? नई दिल्ली में। तो ये दो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब इसके बाद इसी को अगर स्टेटमेंट के फॉर्म में देना होगा तो एक उद्देश्य दे देगा, एक लाभ दे देगा, बोलेगा कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा गलत है, इसको क्या करिए बताइए करके। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। चलो अब नेक्स्ट देख लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ के लगभग 26 जो स्कूल हैं उनको क्या है, राज्य स्तरीय स्वच्छता पुरस्कार, स्टेट लेवल का स्वच्छता पुरस्कार इनको मिला है। ठीक बात है भाई। अब समझने की कोशिश करते हैं कि असल में हुआ क्या। चलिए, तो बाल दिवस मतलब 14 नवंबर 2022 के दिन राज्य स्तरीय स्वच्छता पुरस्कार जो है उसका आयोजन किया गया। कहाँ किया गया है? तो Raipur में, पता है ना साइंस कॉलेज ग्राउंड में क्या है, तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम यहाँ पर किया गया। तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम Raipur में आयोजन किया गया इसका। और जो स्कूल शिक्षा मंत्री है छत्तीसगढ़ के स्कूल एजुकेशन मिनिस्टर, जिनका नाम क्या है, डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम, इनको रखा गया चीफ गेस्ट या मुख्य अतिथि। अब ये जो अवार्ड है, आयोजन है, सॉरी अवार्ड है या जो पुरस्कार है, उसका आयोजन किसने किया है, ऑर्गेनाइज कौन किया था, तो यूनिसेफ और छत्तीसगढ़ सरकार दोनों ने जॉइंटली या संयुक्त रूप से। क्लियर है। अब हुआ क्या, इस अवार्ड में आपको ध्यान रखना है ओवरऑल परफॉर्मेंस पर 20 स्कूल्स, 20 स्कूलों को और कुछ-कुछ सब कैटेगरीज उप श्रेणियां भी थी, इसमें अच्छा प्रदर्शन या सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए क्या किया गया है, 6 स्कूलों को सम्मानित किया गया। तो अभी तक क्या देखे अपन, 14 नवंबर को क्या हुआ भाई? तो 14 नवंबर 2022 जो कि क्या था, बाल दिवस, तो 14 नवंबर 2022 को <coughs> Raipur के पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम में क्या किया गया, राज्य स्तरीय स्कूल स्वच्छता पुरस्कार जो है उसका क्या किया गया, आयोजन किया गया। ओवरऑल परफॉर्मेंस कैटेगरी में 20 जो स्कूल हैं उसको अवार्ड मिला, सब कैटेगरीज में 6 स्कूल को अवार्ड मिला। यहाँ तक ठीक है। अब ऐसा ही एक अवार्ड जो है ये राष्ट्रीय स्तर पर भी है, नेशनल लेवल पर, स्टेट नहीं नेशनल, तो एक राष्ट्रीय लेवल पर भी है। अब राष्ट्रीय लेवल पे क्या है तो ध्यान रखना, बिलासपुर जो डिस्ट्रिक्ट है हमारा, इसका टैगोर इंटरनेशनल स्कूल सकरी, जान गए आप लोग, तखतपुर के पास, तो बिलासपुर तखतपुर के बीच में ही है, ठीक है ना। तो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट का जो टैगोर इंटरनेशनल स्कूल है सकरी का, उसको भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय द्वारा नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर को नई दिल्ली में, तो जब आप वीडियो देख रहे होंगे तो ये डेट निकल चुका होगा, 19 नवंबर को नई दिल्ली में आयोजित किया जाने वाला राष्ट्रीय स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार जो है उसके लिए चुना गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना है। राष्ट्रीय स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार के लिए किसको चुना गया है, तो फिर ये आपका आया टैगोर इंटरनेशनल स्कूल सकरी को। ठीक है भाई। अब एक फैक्ट आपको ध्यान रखना, अच्छा इसको कौन बताया है, तो जब पुरस्कार वितरण इस समय हो रहा था ना, आयोजन हुआ था, उसी समय स्कूल शिक्षा मंत्री ने इसकी जानकारी दी। अब नेक्स्ट क्या होता है, तो छत्तीसगढ़ राज्य जो है उसने स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार 2021-22 का जो आयोजन हुआ था उसमें अधिकतम स्कूल्स की भागीदारी छत्तीसगढ़ से हुई। कितने स्कूल्स की? 97.7, मतलब छत्तीसगढ़ में कुल जितने स्कूल हैं उसमें से 97.7% स्कूल्स जो हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया है स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार में। क्लियर है? और ये हमारे देश के लिए रिकॉर्ड है, देश में ये तीसरा स्थान पर था। 97.7% स्कूल्स ने क्या किया, आवेदन किया इस अवार्ड के लिए। कौन सा? स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार। तो छत्तीसगढ़ से ध्यान रखना है लगभग 55,217 स्कूल्स ने क्या किया, पार्टिसिपेट किया। और पूरे इंडिया की अगर मैं बात करूं ना तो लगभग 8 लाख स्कूल्स ने क्या किया है, इस अवार्ड्स में पार्टिसिपेट किया है। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चंस पर। तो क्वेश्चंस के लिए ध्यान रखना है, सबसे पहले पूछ सकता है कि राज्य स्तरीय स्वच्छता पुरस्कार जो है कितने स्कूल्स को मिला है, तो 26। कब मिला? 14 नवंबर। कहाँ? पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम में। आयोजनकर्ता कौन थे? यूनिसेफ, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट। ठीक है भाई। नेक्स्ट आपको सीधा पूछेगा राष्ट्रीय स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार जो है किसको मिला है? Tagore international school.
ये ध्यान रखना। उसके बाद बहुत डिटेल में पूछना चाहे तो पूछ देगा कितने परसेंट स्कूल्स की भागीदारी थी छत्तीसगढ़ से, तो 97.7। हालांकि ये आने का चांस बहुत ज़्यादा कम है। क्लियर है, ऊपर के जो क्वेश्चन है वो आने का चांस बहुत ज़्यादा है। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक को देख लेते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है भैया? तो मुख्यमंत्री ने नेहरू का भारत डॉट कॉम वेबसाइट जो है इसको इनॉग्रेट कर दिया, लोकार्पण कर दिया इसका। तो कौन किए हैं? तो भूपेश बघेल जी ने किया है। ठीक है, वेबसाइट का नाम क्या है? नेहरू का भारत डॉट कॉम। क्लियर है। अब ये जो वेबसाइट है इसको कौन डिजाइन किया है भैया? Park foundation. पार्क फाउंडेशन जो है क्या फुल फॉर्म है? Policy analysis research and knowledge foundation. तो park foundation, policy analysis research and knowledge foundation जो है उसने क्या किया है, इसका निर्माण किया है, इस वेबसाइट को बनाया है। अब इसका डिजिटल पाक्षिक बुलेटिन भी प्रारंभ किया जा रहा है। पाक्षिक मतलब 15 दिन वाला, तो फोर्टनाइट वाला, एक महीने में दो बार, ऐसा डिजिटल बुलेटिन भी क्या है, स्टार्ट किया जा रहा है। अब ये जो वेबसाइट है इससे क्या होगा, तो पंडित नेहरू, इसके अलावा अन्य स्वतंत्रता संग्राम जो सेनानी हैं और इनसे रिलेटेड जितनी सत्य चीजें हैं और तथ्यात्मक चीजें हैं, मतलब जो ट्रू और जो फैक्चुअल जानकारी या नॉलेज है वो लोगों को उपलब्ध हो सकेंगी। तो पंडित नेहरू या किसी भी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के बारे में एकदम ऑथेंटिक, सही और फैक्चुअल नॉलेज आप जानना चाहते हैं तो आप नेहरू का भारत डॉट कॉम वेबसाइट पर जा सकते हैं। क्लियर है ये। अब इसका उद्देश्य क्या है, क्या है इसका ऑब्जेक्टिव, तो ध्यान रखना, आम जनता तक क्या करना, सत्य और तथ्यात्मक जानकारी उपलब्ध कराना। तो जो सही और जो फैक्चुअल नॉलेज है उसको अवेलेबल कराना, कॉमन मैन, आम जनता, ठीक है, ताकि समाज के जितने वर्ग हैं इन सभी के मध्य में क्या रहे, प्रेम रहे, लव, सौहार्द रहे, समरसता रहे, भाईचारा रहे और क्या रहे, आपसी विश्वास, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग रहे। समझ में आया, ब्रदरहुड रहे, लव रहे। <coughs> क्लियर है ये। और इसके साथ क्या करना, पंडित नेहरू का जो आइडिया ऑफ इंडिया था उसको क्या करना, पोर्ट्रे करना, और साथ में कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म या संविधानवाद जो है इसका संरक्षण करना या कंजर्वेशन करना, ये क्या है, इसका उद्देश्य है। क्लियर है। अब आ जाओ अगर क्वेश्चन पे, तो ध्यान रखना सबसे पहले पूछेगा ये जो वेबसाइट है इसका लोकार्पण कौन किए हैं, तो सीएम सर किए हैं, एक बात को ध्यान रखिएगा। अगला ध्यान रखना, पूछेगा इसका निर्माण किसने किया है, तो पार्क फाउंडेशन।
मुझे ऐसा क्यों पता नहीं इंट्यूशन आ रहा है कि पेपर नंबर फोर जो साइंस टेक है ना, उसमें थर्टी वर्ड्स में क्वेश्चन आ जाएगा कि नेहरू का भारत वेबसाइट जो डिजाइन किया गया है इसका क्या उद्देश्य है, क्या ऑब्जेक्टिव है। उद्देश्य आपके सामने है, थर्टी वर्ड्स में पेपर नंबर फोर के लिए इसको क्या कर लेना, आप लोग रेडी कर लेना। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। तो दिल्ली में जो प्रगति मैदान है वहां पर अंतरराष्ट्रीय व्यापार मेला जो है वो स्टार्ट हो चुका है। ठीक है भाई, अब देखते हैं चौदह से सत्ताईस नवंबर 2022 तक ये चलेगा। कहां पर? नई दिल्ली के प्रगति मैदान में। तो केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री जो हैं, minister of commerce and industries के मंत्री, क्या नाम है उनका? तो है पीयूष गोयल जी। उन्होंने क्या किया, इसका उद्घाटन किया, इनॉग्रेट किया है। क्रम क्या है? तो फोर्टी फर्स्ट नंबर का है ये। कौन से नंबर का है? फोर्टी फर्स्ट। ठीक बात। अब ध्यान रखिएगा, इसमें शामिल तो भारत के 29 स्टेट्स और सभी केंद्र शासित प्रदेश, सारे के सारे यूटीज शामिल हैं। इस बार का थीम क्या है? वोकल फॉर लोकल और लोकल टू ग्लोबल, यह थीम है। इस बार का थीम क्या है? Vocal for local, local to global. ठीक, अब ये जो थीम है इस अवधारणा पर छत्तीसगढ़ का भी क्या है, तो कह लो एक स्पेस है जहां पर छत्तीसगढ़ का स्टॉल लगा है। वहां पर क्या है, छत्तीसगढ़ के ग्राम उद्योग, स्व सहायता जो समूह है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, इनके उत्पाद, हैंडलूम, हस्तशिल्प, हर्बल और कृषि विभाग आदि के स्टॉल लगाए गए हैं। तो छत्तीसगढ़ का जो एरिया है वहां पर vocal for local, local to global जो है, इस थीम के अंतर्गत ग्राम उद्योग, सेल्फ हेल्प ग्रुप के उत्पाद हो गए, हैंडलूम, हस्तशिल्प, इसके अलावा हर्बल और कृषि विभाग जो है उसके बहुत सारे स्टॉल्स जो हैं छत्तीसगढ़ वाला जो एरिया है वहां पर लगे हैं। उसके बाद पार्टनर स्टेट कौन-कौन है इस फेयर के? बिहार है, झारखंड है, महाराष्ट्र है। और फोकस किन स्टेट्स पर है? यूपी, उत्तर प्रदेश और केरल। ठीक है भाई, तो ये तो बहुत इजी था, समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन क्या-क्या पूछ सकता है। अंतरराष्ट्रीय व्यापार मेला तो चौदह से सत्ताईस तारीख तक हुआ है। कहाँ हुआ है? दिल्ली प्रगति मैदान में। कौन उद्घाटन किया है? पीयूष गोयल जी। कौन सा सीक्वेंस था? Forty first. कितने राज्य शामिल हुए हैं? ट्वेंटी नाइन, याद रखना। थीम पूछ सकता है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। Vocal for local, local to global, very important है, थीम पूछ सकता है। उसके बाद पूछ सकता है पार्टनर स्टेट कौन कौन थे? बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र। फोकस स्टेट कौन? उत्तर प्रदेश और केरल।
चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स पर, विविध तथ्य। तो छत्तीसगढ़ राज्य जैव विविधता बोर्ड, बायोडाइवर्सिटी बोर्ड जो है उसके अध्यक्ष कौन हैं? तो ध्यान रखना श्री राकेश चतुर्वेदी। इसके अलावा छत्तीसगढ़ राज्य उपभोक्ता आयोग के अध्यक्ष न्यायमूर्ति श्री गौरव चौरड़िया जी। फोर्टी फिफ्थ राउत नाचा महोत्सव 2022 हुआ है, क्लियर है, 1978 से शुरू हो चुका है। तो ये लाल बहादुर शास्त्री स्कूल का जो मैदान है बिलासपुर, वहां पर हुआ। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार प्रीम पूछता है कब से स्टार्ट हुआ, 1978। इस बार कौन सा था? फोर्टी फिफ्थ, पैंतालीसवां। उसके बाद विश्व का पहला बैम्बू क्रैश बैरियर बेमेतरा में निर्माणरत है, बनेगा। क्रैश बैरियर तो ध्यान रखना, रोड जो है ना उसके बगल में से देखोगे लोहा का बना रहता है दोनों साइड, ताकि गाड़ी इधर से रोड के उस पार जाकर मत गिर जाए। ऐसा टाइप का अगर देखे होगे तो ऐसा रहता है, अगर साइड से देखोगे और इसको ऐसे गड़िया दिए रहते हैं, ये पूरा लोहा बना रहता है। और अभी भी नहीं समझ पाए हो ना तो मोबाइल तो धरे होगे, नेट भी होगा, सर्च कर लो क्रैश बैरियर बैम्बू बन रहा है, ठीक। फिर छत्तीसगढ़ की पहली वंदे भारत जो ट्रेन है बिलासपुर से दिल्ली तक चलेगी। बीएनसी मिल जो है इसके जगह पर क्या हो रहा है, तो जूट उद्योग खुलेगा, बहुत आजकल न्यूज में है, ध्यान रखना कौन सा उद्योग खुलेगा, जूट। और उसके बाद एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है क्या, जलदूत। तो जलदूत मोबाइल ऐप जो है, तो ध्यान रखना केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय, रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री जो है सेंट्रल वाली, ठीक है, भारत सरकार के द्वारा जो गांव हैं उनमें जो सिलेक्टेड वेल्स हैं, चयनित कुएं हैं, उनमें जल स्तर, वाटर लेवल को मापने के लिए इस ऐप को बनाया गया है। और इस ऐप का उपयोग करके प्रत्येक गांव में दो दो कुआं जो है उसका चयन किया जाएगा और उसको मापने का कार्य किया जाएगा या किया जा रहा है, अभी भी चल रहा है। क्लियर है ये? तो ये कुछ फैक्चुअल चीजें थी जो विविध में थी, जिसको आपको सीधा-सीधा ध्यान में रखना है, डायरेक्टली एक क्वेश्चन के फॉर्म में आपको मिल सकता है। चलिए तो वीडियो को एंड करने से पहले क्या करते हैं, कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, तो देश का पहला जिला कौन सा है जहां पर मोतियाबिंद की वजह से दृष्टिहीन चिन्हांकित सभी लोगों के ऑपरेशन किए गए हैं? ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन क्या है, तो विश्व का पहला बम्बू क्रश बैरियर कहां बन रहा है? अगला क्वेश्चन क्या है, तो राजनांदगांव में बीएनसी मिल जो है वहां कौन सा उद्योग खुलेगा, जान गए होंगे अभी तक। और फाइनली लास्ट क्वेश्चन क्या है, तो बिलासपुर में आयोजित राउत नाचा महोत्सव 2022 कौन से क्रम का था या कौन से क्रम का है? क्लियर है? तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, तो आप सभी क्या करिए, क्वेश्चन के आंसर्स को कमेंट पे लिखिए। ठीक है, तो 17 तारीख तक यही था। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे मिलूंगा और फिर से आप सभी से एक बार रिक्वेस्ट करूंगा कि मंडे 21 तारीख का जो लाइव सेशन है उससे हमें, या उससे नहीं जी, उसमें हमसे जरूर जुड़ें। ठीक है, चलिए तो मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.